बीते बरस 2021 में छत्तीसगढ़ में बीजेपी की सियासत पार्टी को रिचार्ज करने की कोशिशों के बीच गुजरी, जिसके चलते अलग-अलग स्तर पर बदलाव भी नजर आते रहे। पार्टी ने पिछले साल की शुरुआत के समय से ही अपना प्रदेश प्रभारी बदला और इस बदलाव के बाद छत्तीसगढ़ में बीजेपी को जिस सांचे में ढालने की कोशिश शुरू हुई, उसकी झलक भी समय-समय पर मिलती रही। साल भर की सियासत पर नजर डालें तो बीजेपी में एक बार फिर इस बात को लेकर मंथन के संकेत मिलते रहे कि 15 साल तक लगातार सत्ता में रहने के बाद भी 2018 के चुनाव में बीजेपी 15 सीट पर क्यों सिमट गई। छत्तीसगढ़ की राजधानी से लेकर देश की राजधानी तक इस सवाल पर चल रहे मंथन के बीच यह सवाल भी उभरा कि क्या 15 साल तक छाए रहे 15 चेहरों की वजह से बीजेपी की यह गत हुई है। लिहाजा पार्टी में नए चेहरों के तलाश की भी सुगबुगाहट देखने को मिली। संकेत मिल रहे हैं कि बीजेपी छत्तीसगढ़ में मौजूदा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के जवाब के तौर पर ओबीसी तबके से किसी नए चेहरे को सामने लाएगी। इस मामले में बिलासपुर के सांसद arun sao का नाम भी तेजी से उभरा है। 2021 के साल जिस तरह उन्हें लोकसभा में अपनी बात रखने का मौका मिला और प्रदेश में जिम्मेदारी सौंपी गई, उससे भी यही इशारा मिल रहा है कि आने वाले दिनों में arun sao ओबीसी फेस हो सकते हैं। यदि ऐसा होता है तो छत्तीसगढ़ की सियासत में बिलासपुर का भी कद बढ़ेगा। 2021 में पूरे साल छत्तीसगढ़ बीजेपी में चले राजनीतिक घटनाक्रम पर सिलसिलेवार नजर डालें तो नटशेल में यही बात कही जा सकती है कि भाजपा अब प्रदेश में अपने उन चेहरों से बाहर आने की कोशिश कर रही है जो नया राज्य बनने के बाद से छत्तीसगढ़ बीजेपी में छाए रहे हैं, क्योंकि जोड़ गुणा भाग के उत्तर में यही सवाल फिर सामने खड़ा हो जाता है कि आखिर 15 साल सरकार चलाने के बाद पार्टी को ऐसी हार का मुंह क्यों देखना पड़ा था। लिहाजा बीजेपी के इन चेहरों में भी बदलाव के संकेत मिल रहे हैं। भाजपा की राजनीतिक शैली को नजदीक से देखने वाले लोगों को यह बेहतर मालूम है कि चुनाव में जीत हासिल करने के लिए पार्टी कोई भी जोखिम उठाने से भी परहेज नहीं करती।
पहले दिल्ली के निकाय चुनाव में इस तरह का प्रयोग किया जा चुका है। 2019 के लोकसभा चुनाव में छत्तीसगढ़ में भी इस तरह का नुस्खा आजमाया गया, जब पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह के बेटे राजनांदगांव सांसद अभिषेक सिंह और उस समय के केंद्रीय मंत्री रायगढ़ के सांसद विष्णुदेव साय सहित तब के सभी सांसदों की टिकट काटकर नए चेहरों को सामने लाया गया, जिसमें पार्टी को अच्छी कामयाबी भी मिली। कुछ चेहरे तो ऐसे थे जो बहुत अधिक चर्चा में भी कभी नहीं रहे, फिर भी उन्हें चुनाव मैदान में उतारकर बीजेपी ने अपने नुस्खे को कामयाब साबित कर दिया। 2021 में बीजेपी ने जिस तरह गुजरात में मुख्यमंत्री सहित पूरे कैबिनेट को बदलने का फैसला किया, उसे भी आने वाले चुनाव के पहले की सर्जरी के रूप में देखा गया। कहने का मतलब यह है कि बीजेपी में जब भी बदलाव की बात आती है तो ऐसे फैसले भी कर लिए जाते हैं जिसमें कोई भी निपट जाता है और कोई भी उभर जाता है। राजनीतिक प्रेक्षक मानते हैं कि छत्तीसगढ़ में लोकसभा चुनाव में आजमाया जा चुका नुस्खा अब आने वाले विधानसभा चुनाव में भी इस्तेमाल हो सकता है। खबरें तो यहाँ तक है कि आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी में 15 से 45 उम्र वाले चेहरों की तलाश शुरू हो गई है, जिन्हें मैदान में उतारकर पार्टी छत्तीसगढ़ के मतदाताओं का भरोसा जीत सके। बदलाव की इस कवायद के बीच भीतर खाने से इस तरह की भी सुगबुगाहट सुनाई दे रही है कि ओबीसी तबके से आने वाले छत्तीसगढ़ के मौजूदा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की काट के रूप में बीजेपी भी ओबीसी तबके का लीडर सामने ला सकती है। ओबीसी में भी नए चेहरे को सामने लाकर छत्तीसगढ़ के मतदाताओं का भरोसा हासिल किया जा सकता है। हालाँकि 2021 के दौर में बीजेपी की ओर से साफ-साफ तौर पर यह संकेत दिया जा चुका है कि पार्टी अगले विधानसभा चुनाव में किसी नेता को सीएम के चेहरे के बतौर पेश नहीं करेगी, अलबत्ता मुद्दों के आधार पर चुनाव मैदान में उतरेगी। फिर भी आने वाले कल को देखते हुए ओबीसी तबके से सक्षम और भरोसेमंद नेतृत्व की तलाश के भी अपने मायने हैं। इस मामले में बिलासपुर के मौजूदा सांसद arun sao का नाम भी 2021 के साल तेजी से उभरा है। यह कहना भी गलत नहीं होगा कि वकालत के क्षेत्र से जुड़े arun sao को 2019 में तब के सांसद लखनलाल साहू के बदले बिलासपुर लोकसभा सीट से मैदान में उतारा गया था, जिसमें जीत दर्ज कर उन्होंने अपनी एक पहचान बनाई। पार्टी लाइन के मामले में arun sao का बैकग्राउंड भी काफी पुख्ता और मजबूत है। उनके पिता अभय साव भी मुंगेली इलाके में जनसंघ और भाजपा के आधार स्तंभ रहे हैं।
बीजेपी की विचारधारा से arun sao का जुड़ाव भी बुनियाद से शिखर की ओर रहा है। उन्होंने संघ और भाजपा के बाल मंदिर यानी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से काम करना शुरू किया। इसके बाद भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा मुख्य संगठन में रहकर भी काम किया। पूरी परख के साथ पार्टी में वे जिस तरह की सीढ़ियां चढ़ते रहे हैं, उसकी वजह से arun sao एक प्रखर वक्ता भी बन गए। पार्टी लाइन पर चलकर अपनी बात बेहतर और प्रभावी ढंग से रखने में उन्हें महारत हासिल है। यही वजह है कि सदन में भी बीजेपी ने उन्हें मौका दिया। मार्च 2021 में लोकसभा के बजट सत्र के दौरान arun sao को रेलवे की अनुदान मांगों पर बोलने की जिम्मेदारी दी गई थी। इसमें उन्होंने भारतीय रेलवे में चल रहे कामकाज पर सरकार का पक्ष बेहतर ढंग से रखा और यह मौका मिलने पर उन्होंने छत्तीसगढ़ और बिलासपुर में रेलवे की जरूरतों को लेकर भी दमदार तरीके से अपनी बातें रखी। उन्होंने छत्तीसगढ़ के बेरोजगारों के लिए रोजगार के बेहतर अवसर मुहैया कराने बिलासपुर रेलवे जोन में कोच फैक्ट्री बनाने की मांग भी की और छत्तीसगढ़ में रेल परियोजनाओं के काम में तेजी लाने पर भी जोर दिया। arun sao एनटीपीसी सीपत के विस्थापितों को नौकरी का मुद्दा भी बेहतर ढंग से लोकसभा में रख चुके हैं। हाल में उन्होंने सहारा इंडिया के निवेशकों का मुद्दा उठाकर इसके शीघ्र निराकरण की मांग की है। लोकसभा में उन्होंने जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने की मांग रखी है। लोकसभा सांसद के रूप में उनकी गतिविधियां बताती हैं कि आम लोगों से कितना जुड़ाव रखते हैं।
बिलासपुर जोन भारतीय रेल का कमाऊ पूत है, अधिकतम आय देने वाला बिलासपुर जोन है और इसलिए मैं आपसे अपेक्षा करता हूं कि बिलासपुर के नौजवानों के भी सपने साकार हो सके, उन्हें रोजगार के अवसर मिले, इसलिए बिलासपुर में एक कोच फैक्ट्री की स्थापना हो ताकि बिलासपुर विकास कर सके, मेरे नौजवान साथियों को रोजगार मिल सके। एक बिलासपुर की बड़ी समस्या है जिसको लेकर लगातार मैं आपसे भी मिला हूं, रेलवे बोर्ड के अधिकारियों से भी मिला हूं और प्रयास भी करते हैं। बुधवारी में एक बड़ा बाजार है, उस बड़े बाजार में लगभग 3000 से अधिक दुकानदार रोजगार करते हैं, जिससे 3000 से अधिक, 30,000 से अधिक परिवारों का आजीविका चलता है। लेकिन लंबे समय से रेलवे न तो उनके दुकानों का लीज का नवीनीकरण कर रही है, न किराया वसूल कर रही है, न वहां पर बिजली पानी की व्यवस्थाएं कर रही है, जिससे न केवल रेलवे की आय में कमी हो रही है, आय प्राप्त नहीं हो रही है, लोगों में भी एक नाराजगी का वातावरण है। मैं आपसे अपेक्षा करता हूं कि उसकी समस्या का हमेशा के लिए समाधान हो।
भारतीय रेल ने टीएसवी का ठेका भी देने का काम अभी प्रारंभ किया है, परंतु ठेकेदारों को ट्रेन में कोई व्यवस्था नहीं होने के कारण यात्रियों के साथ साथ ठेकेदारों को भी बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। पेंड्रा रोड और बिलासपुर के बीच में पैसेंजर ट्रेन अभी नहीं होने के कारण क्षेत्र के लोगों को बड़ी परेशानी हो रही है। मैं आपसे आग्रह करता हूं कि Bilaspur Pendra road, Bilaspur local train को प्रारंभ किया जाए। मेरे मित्र, मेरे कांग्रेस पार्टी के सांसद दीपक बैज जी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, बड़ी बड़ी बातें कह रहे थे। मैं ये सदन में कहना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ का उपेक्षा, छत्तीसगढ़ को विकास से दूर रखने का काम कांग्रेस पार्टी ने किया था। छत्तीसगढ़ का विकास किसी ने किया तो वो भारतीय जनता पार्टी ने किया, चाहे वो अलग छत्तीसगढ़ राज्य बनाने का मामला हो, छत्तीसगढ़ में उच्च न्यायालय बनाने का मामला हो, बिलासपुर में रेलवे का जोन बनाने का मामला हो, चाहे नेशनल हाईवे का जाल बिछाने का मामला हो, ये भारतीय जनता पार्टी ने किया। और आज मैं आपसे कहना चाहता हूं, बिलासपुर में, जगदलपुर में हवाई सेवा देने का काम भी किया तो माननीय नरेंद्र मोदी जी के सरकार ने किया।
बिलासपुर एयरपोर्ट को सर्व सुविधा युक्त बनाने के लिए उन्होंने नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से भी मुलाकात की। साथ ही रेलवे से जुड़े मुद्दों को लेकर रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से भी मिले। छत्तीसगढ़ में नए ओबीसी चेहरे के रूप में arun sao को संगठन में भी जिम्मेदारियां दी जा रही हैं। उन्हें पार्टी के ही कोर कमेटी में भी जगह दी गई है। हाल ही में छत्तीसगढ़ में हुए नगरीय निकाय चुनाव के दौरान भी arun sao को कई नगरीय निकायों में प्रचार प्रसार की कमान सौंपी गई। कुल मिलाकर छत्तीसगढ़ बीजेपी की राजनीति में 2021 का साल arun sao का रहा, जिसमें पहले से स्थापित बीजेपी के ओबीसी नेताओं की लकीर छोटी हुई हो न हुई हो, लेकिन arun sao की लकीर जरूर लंबी हुई है। 2021 का साल बीजेपी में arun sao को एक सक्षम और काबिल लीडर के रूप में नई पहचान दे गया। आने वाला वक्त बताएगा कि इस नई पहचान को अब कितनी चमक मिलती है और आने वाला समय उन्हें कितना ताकतवर बनाता है। उनके साथ बिलासपुर इलाके की भी पहचान जुड़ी हुई है, क्योंकि बिलासपुर इलाके से आने वाले किसी नेता को बीजेपी बड़ी जिम्मेदारी सौंपती है तो इससे इस इलाके का भी सियासी कद ऊंचा होगा। Bureau report, CGWALL.